हेलो दोस्तों, तो आज हम बनाने वाले हैं तरबूज का icecream. ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और क्रीमी हुआ था, तो आप इसको देखना तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा। तो आपको पता कैसे चलेगा कि तरबूज कैसा ले, जो अच्छा हो, अंदर से रेड हो। तो तरबूज का यही होता है कि अंदर से रेड हो और मीठा हो। तो आपको करना कुछ नहीं है ज़्यादा, ऊपर से बस देखना है कि ग्रीन हो तो बस वही लेना है। तो आप अंदर तो देख नहीं सकते हैं, तो ऊपर से ही देखना होगा। तो आप तरबूज को कट कर लेना और कट करने के बाद इसको ग्राइंड करके जूस निकाल लेना और जूस को छान लेना। उसके बाद इसको एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेना। आप उस भी बर्तन में रख सकते हो। तो मैंने यहाँ पे एक कप जूस लिया है, उसके हिसाब से मैंने यहाँ पे एक लीटर दूध लिया है।
तो हम जूस डालते हैं।
तो दूध बॉईल हो जाने के बाद हम इसमें जूस डाल देंगे जो हमने बनाया हुआ था watermelon का।
ओह my God.
उसके बाद हम दो चम्मच कॉर्नफ्लोर ठंडे दूध में घोल लेंगे। आप पानी में भी घोल सकते हैं, बट हमको दूध को थिक करना है तो हम दूध में ही करेंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पे फ्रेश क्रीम घर का मैंने एक कटोरी डाला है। तो आप इसको दूध का भी एक्स्ट्रा क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं क्रीम के जगह पे। तो आप क्रीम डाल दोगे तो ज़्यादा दूध को नहीं करना पड़ेगा, बस ये तुरंत ही हो जाएगा। तो उसके बाद मैंने यहाँ पे एक कप चीनी डाला। उसके बाद कॉर्नफ्लोर घोला हुआ डालकर उसके बाद इसको चलाते चलाते मिक्स करते हुए इसको मैंने इस गाढ़ा करना है। तो आपको भी गाढ़ा करना है, हमको भी गाढ़ा करना है, तो दोनों बना रहे हैं तो दोनों करना पड़ेगा। तो हमने इसको गाढ़ा कर लिया है। आप देख सकते हैं ये इसका क्वांटिटी पहले से बहुत कम हो चुका है। तो कुछ ऐसे ही करते जाना है करते जाना है जब तक इसका थिकनेस ज़्यादा ना हो जाए। तो बस करते रहिए करते रहिए और देख सकते हैं इसका थिकनेस बढ़ गया है। तो हम इसको फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इतना थिकनेस सही है। उसके बाद हम थोड़े से तरबूज को डाल रहे हैं ऊपर से, ये देखने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो हम थोड़ा सा डाल दिए हैं और इसकी जगह पे आप टूटी फ्रूटी भी डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा डाला है और उसके बाद मैंने एक, एक बर्तन में इसको ट्रांसफ़र कर लिया है। तो आप कैसा भी बर्तन ले सकते हैं। उसके बाद हम इस पर से सिल्वर पेपर से इसको ढक देंगे कि ये अच्छे से अंदर से एयर ना ले। उसके बाद हम इसको फ्रीज में डाल देंगे और फ्रीज में एक नाइट रहने देंगे और एक दिन में ये बन जाएगा चौबीस घंटा। उसके बाद ये देख सकते हैं कितना क्रीमी और कितना डिलीशियस। मेरे घर में तो सबको पसंद आया है, आपको भी पसंद आएगा। और अपने फैमिली को खिलाइए और इंजॉय कीजिए, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। मेरा न्यू न्यू वीडियो आप तक जाते रहे। फिर मिलते हैं।